Hello students, welcome back our यूट्यूब channel study circle 24। तो स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पर बात करेंगे। तो यस, बिल्कुल आप सही देख रहे हैं कि इस साल भी 10वीं और 12वीं के बच्चों को असाइनमेंट दिए जाएंगे, ठीक है। तो आज के वीडियो में असाइनमेंट से रिलेटेड सारी जानकारी देखेंगे और साथ ही हम आज के वीडियो में ये भी बात करेंगे कि क्लास ट्वेल्थ सीजी बोर्ड का जो रिज़ल्ट है वो कब तक डिक्लेयर हो जाएगा, ठीक है। और साथ ही ये भी देखेंगे कि आपके सिलेबस में, यानी इस बार के टेंथ और ट्वेल्थ के लिए जो सिलेबस है, आपका पाठ्यक्रम है, उसमें कितने प्रतिशत कटौती की गई है, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पास आप बिल्कुल सही देख रहे हैं कि इस बार भी 10वीं और 12वीं के बच्चों को असाइनमेंट दिए जाएंगे और ये कितने असाइनमेंट हो गए और कब से मिलेंगे यह भी हम आपको बताएंगे। तो ये असाइनमेंट आपको टोटल असाइनमेंट इस बार दिए जाएंगे, आपको छः असाइनमेंट मिलेंगे, ठीक है। कब से मिलेंगे तो वो आपको मिलेगा अगस्त माह से, ठीक है। अगस्त माह से आपको असाइनमेंट मिलना शुरू हो जाएगा और अगस्त माह में कब जारी किया जाएगा तो ये लास्ट वीक, अगस्त माह के लास्ट वीक में आपको असाइनमेंट बोर्ड के द्वारा जारी कर दिया जाएगा। और उसके आंसर के लिए आप हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब कर सकते हैं और साथ ही बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि आपको आपके असाइनमेंट से संबंधित हर एक जानकारी मिलती रहे, ठीक है। और उसके आंसर को किस प्रकार से लिखना है, कौन से पेज में लिखना है, उसका फ्रंट पेज कैसा होगा, कवर पेज कैसा होगा, सारी जानकारी आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहेगी, ठीक है, ओके। और अब बात करते हैं कि आपका इस वर्ष, ठीक है, कितने परसेंट कटौती की गई है, ठीक है। इससे पहले भी मैंने एक वीडियो बनाया था, तो ये अब फाइनल हो चुका है कि इस वर्ष भी आपका 30 से 40% जो आपके मेन सब्जेक्ट हैं उसमें सिलेबस की कटौती की गई है, ठीक है। ये ही जो कट ऑफ था आपका, यानी इतना ही कटौती पिछले वर्ष के पाठ्यक्रम में भी किया गया था, सिलेबस में किया गया था, तो इस साल भी इसी को फॉलो किया जा रहा है, ठीक है। क्योंकि इस साल भी आपका ऑनलाइन क्लासेस चल रही हैं और अभी थर्ड वेव की आशंका है आने के लिए, इसलिए स्कूल भी ओपन अभी नहीं होने के चांसेस हैं, ठीक है। तो अभी ऐसा सरकार के द्वारा कोई आदेश जारी नहीं किया गया है कि स्कूल को आगामी दिनों में स्कूल स्टार्ट किया जा सके, ओके। तो इसलिए 30 से 40% कटौती की गई है। और साथ ही आपका ऑनलाइन जो क्लास है इस बार मोहल्ला क्लास के रूप में भी लिया जा रहा है, ठीक, जिससे कि आपका जो सिलेबस है, पाठ्यक्रम है, सही समय पर आज पूरा कंप्लीट हो सके। और इसका सबसे बड़ा कारण ये है कि बहुत से बच्चों के पास मोबाइल की सुविधा नहीं थी, इस कारण से इस बार सरकार के द्वारा, शिक्षा विभाग के द्वारा यह मोहल्ला क्लास आयोजन किया जा रहा है, ठीक है, जिसमें टीचर्स मोहल्ले में पढ़ाते हैं। ओके, और साथ ही अब हम बात करते हैं कि क्लास ट्वेल्थ का रिज़ल्ट कब तक डिक्लेयर हो जाएगा। तो क्लास ट्वेल्थ का जो रिज़ल्ट है वो जुलाई महीने के लास्ट वीक है ना, जुलाई महीने के लास्ट वीक में जारी कर दिया जाएगा, जिससे कि उन सभी स्टूडेंट्स को आगे कॉलेज में जो एडमिशन लेना चाहते हैं तो उसमें वो एडमिशन ले सकें, ठीक है। और एक इम्पोर्ट इम्पोर्टेंट आपको सूचना देनी है कि हमारे चैनल पर क्लास टेंथ और ट्वेल्थ के ऑनलाइन क्लासेस अवेलेबल हैं। यदि आप भी हमसे ऑनलाइन क्लासेस के माध्यम से जुड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया गया है और टेलीग्राम का लिंक दिया गया है, तो आप हमसे जुड़ सकते हैं और वहां आपको डेली आपको मैथ्स, फिजिक्स और साइंस के क्लासेस मिलेंगे। और कुछ समय, कुछ महीनों बाद आपको आपके केमिस्ट्री और बायोलॉजी यानी ऑल सब्जेक्ट के आपको पूरे वीडियो, लेक्चर वीडियो मिलेंगे, ठीक है। तो यदि आप भी जुड़ना चाहते हैं तो व्हाट्सएप ग्रुप को ज़रूर ज्वाइन कर लें, राइट, ओके। और यदि आपको भी ये जानना है कि बारहवीं के बाद सबसे बेस्ट कैरियर कौन सा होगा, तो हमने एक वीडियो पहले बना रखी है। और यदि उसके बाद भी आपको कॉलेज के बारे में जानना है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर आप हमें ज़रूर बताएं कि आफ्टर ट्वेल्थ आप कौन-कौन से कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं, बेस्ट ऑप्शन आप लोगों के लिए क्या होगा, ठीक है। और क्या हम और क्या हम प्राइवेट या ओपन कॉलेज कर सकते हैं, तो इसके बारे में भी यदि आप जानना चाहते हैं तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर आप हमें ज़रूर बताएं। हम आपको अलग से एक वीडियो अवेलेबल करा देंगे कॉलेज से संबंधित कि आपको कॉलेज में कौन-कौन से सब्जेक्ट अवेलेबल रहते हैं और क्या-क्या करने से आपको आगे कैरियर में ज़्यादा मदद मिलती है, ठीक है। तो आज के वीडियो में इतना ही। और भी जो डाउट होगा तो आप वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कर आप हमसे पूछ सकते हैं। अगले वीडियो में हम आपके क्वेश्चंस का आंसर ज़रूर देंगे, ओके। तो मिलते हैं आपसे ने-, नेक्स्ट वीडियो में। आज के वीडियो में इतना ही। Thank you.